नमस्कार आप देख रहे हैं आटी एस न्यूज और मैं हूँ आपके साथ चवी भरतपुर के नदभई वुदान सबा छेत्र में पूर्व उपमक्य मंत्री और पूर्व प्रदेश कॉंगर्स सचन पैलिट के 43 वे जन्म दिन पर नदभई कस्वे मेचर अरंड सिंग, आईटी आई पर पूर्व जुला प्रमुक राजबीर सिंग और कॉंगर्स बदान सबा पत्याशी डॉक्टर हिमाशु कटारा और पूर्व उप प्रदान भुपेंदु सिंग की नितत में पूर्व जला प्रमुक राजबीर सिंग ने कहा कि रख्तदान महादान है ये दूसों के जिंदगी में उजियारा लेकर आता है रख्तदान से बड़ा पुन्य और परुपकार नहीं है रख्तदान के पती आमजन को जागरुख होना चाहिए नदबई वुद्वान सबा कॉंगस पत्याशी डॉक्टर हिमाशु कटारा ने कहा कि करोना मामारी के चलते भरतपुर जले में बलट बैंक में बलट की कमी आ गई है युवाओं ने ये निर्णाय लिए है कि زगा से जज़ादा रख्तदान करके पाइलिट के जन दिन को य्तिहासिक बनाने के लिए यवाओं ने स्वैचिक रख्तदान किया युवाओं की रक्तदान करने की आज कस्वे में होड सी मच गई जिसके चलते अपने नेता के जन दिन को यादगार बनाने के लिए युवा बच्वर्ड कर भाग लेते हुए नसर आये ताकि किसी कुरत की जरुवत पढ़ने पर ये किसी जरुवत मन की जिन्दगी बचा सके वो फ्लड मिल सके और सरकार को इसमें असायता मिल सके हम पुरा रायस्तान इससे कॉम्रेस में मजूती आएगी आर्टी में मजूती आएगी आगामी पंचादी राज चुना में उसमें कारकरता सब एक जुट होंगे और मैं बहुत बहुत हैसे दिल से उनको बढ़ाय देता हूं और की दीर गाहिग कामना करता हूं वस्वस्त रहें दीर गाहिग रहें और रायस्तान के यूद का संचालन करें करते रहें और यह रखदान कर रहें और एक भादान के रूप में महनाजाता है और हम दूआ करते हैं कि शचिन पाइलेट जी का जीवन है वो दीरगाई हो और अभी हो अमेशा सस्थ बने रहे हैं और राज्तान की राजनितिक गलियारों में हमेशा उन्होंने युवाओं का बुजुर्गों का सभी का नम्मान किया युवाओं के चस्थ पहेते रहे और आगे भी बविश्व में वो विवाओं के और आदर्स और बुजुर्गों के बेटे बनकर राजनितिक में अच्छा चेहरा बनकर उबढ़ करें